सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। आज फिर आप सभी के लिए एक और बड़ा अच्छा काम लेकर आए हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे काम के बारे में बताएंगे जिस काम को अनपढ़ और गरीब भी स्टार्ट कर सकता है। अगर आप गरीब हो तो आप इस वीडियो को आप जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको जो काम बताने वाले हैं ये काम बिल्कुल गरीब व्यक्ति के लिए है। अगर गरीब हो आप, आप चाहते हो हम डेली के 500-600 रुपये अपने गांव से कमाएं, तो आज का ये वीडियो आप जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को इसी एक ऐसे ही व्यक्ति के स्टोरी के बारे में बताएंगे जिस व्यक्ति ने बहुत ही ज़्यादा गरीबी से निकलकर आज करोड़ों को करोड़ों का व्यापार खड़ा किया है। तो कैसे किया है ये सारी स्टोरी, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में हम आपको देंगे। दोस्तों ये कहानी है, ये स्टोरी है एक बहुत ही ज़्यादा गरीब व्यक्ति की जो कभी खाने के लिए भी तरसता था। उसके परिवार में एक छोटी बहन थी, एक छोटा भाई था और एक बूढ़े माँ बाप। दोस्तों वो बहुत परेशान हुआ करता था और उस जो बूढ़े माँ बाप थे वो अब काम करना बंद कर दिए थे, क्योंकि उनके बस की नहीं था काम करना, इसलिए वो सारी जिम्मेदारी उस लड़के पर आ गई, उस लड़के पर आ गई। लेकिन वो कभी इस गांव इसके घर काम करने जाता, कभी उसके घर काम करने जाता, लेकिन गांव की स्थिति तो आपको पता ही होगा कि गांव में रोज को तो काम नहीं मिलता। अगर दो चार दिन में एक दिन काम भी मिल जाता है तो उससे खाना भी नहीं होता होता था, क्योंकि चार से पाँच दिनों में दो सौ रुपये मिलते थे, उससे खाना पीना भी सही से नहीं हो पाता था। इसलिए वो लड़का बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगा। एक दिन वो सोचा कि मुझे शहर जाना चाहिए, एक दिन सोचा कि मुझे शहर जाना चाहिए, लेकिन वो शहर जाए तो जाए कैसे, उसके पास एक रुपया भी नहीं था। उसने जेब में देखा उसके पास एक रुपया भी नहीं था और अब वो और भी उदास हो गया। लेकिन उसे समझ आया कि मुझे अपनी पड़ोसियों से मदद मांगनी चाहिए। तो कभी वो इस घर में जाता है, कभी उस घर में जाता है, लेकिन कई लोग ऐसे होते थे कि जो उसको दुत्कार कर भगा दिया करते थे और मना कर देते थे साफ कि मेरे पास एक भी रुपया नहीं है, ना मैं आपको पैसा दे सकता हूँ। लेकिन एक एक भाग्यशाली व्यक्ति ने उसकी बात सुनी और उसे किराए के लिए सौ रुपये दे दिए थे। उसने उसकी बात सुनी और उससे कहा कि मैं आपके वक्त पे आपको जैसे ही शहर पहुंच जाता हूं वहां हम थोड़े काम कर, कर करूंगा और आपके पैसे हम लौटा देंगे, जैसे ही हम आएंगे आपके पैसे लौटा देंगे। तो वो बोला ठीक है भाई, अगर तू इतने कह रहा है तो आप ये सौ रुपये ले जा। तो सौ रुपये लेकर वो बहुत खुश हुआ और निकल जाता है शहर की ओर। शहर की ओर निकल जाता है, बस पकड़ता है और बस पकड़ने के बाद वो चला जाता है शहर। शहर जाता है, कभी इस जगह पे काम की तलाश करता है, कभी इस जगह पे काम की तलाश करता है और तलाश तलाश से वो फिरता रहा। दो शाम हो गई उसको फिरते फिरते और उसे कोई भी जगह पे काम नहीं मिला। क्यों नहीं मिला काम? क्योंकि उसके अंदर कोई स्किल नहीं थी, उसके अंदर कोई स्किल नहीं थी, इसलिए वो काम उसे नहीं मिला। तो दोस्तों वो थक गया था, उसको भारी भूख भी लग आई थी। भूख लगने के कारण वो एक जगह पर बैठ गया, एक जगह पर बैठ गया और सोचने लगा कि मुझे कुछ खा लेना चाहिए, क्योंकि उसे भूख सताने लगी। लेकिन जब उसने जेब में देखा, उसने देखा कि मेरे पास पैसा कितना बचा है, तो उसने जेब में देखा तो उसके पास पचास रुपए बचे हुए थे, क्योंकि पचास रुपए उसका किराया हो गया था और पचास रुपए उसकी जेब में बचे हुए थे। उसने सोचा अगर मैं इस पचास रुपए से एक भी रुपया खर्च कर दूंगा तो मैं घर कैसे जाऊंगा। लेकिन भूख तो भूख होती है, उसे भूख से रहा नहीं गया और उसने सोचा जो होगा देखा जाएगा, लेकिन अब तो मुझे कुछ ना कुछ खाना ही चाहिए। तो उसने सामने देखा तो एक चाय की टपरी खुली हुई थी, वहां वो गया, उसने पांच रुपए की चाय ली और पांच रुपए का बिस्कुट लिया। चार प-, पांच रुपए की चाय ली और पांच रुपए का बिस्कुट लिया। उसने वो चाय के साथ बिस्कुट खा लिया। फिर उसको थोड़ी राहत सी मिली और जब उसे राहत सी मिली फिर और घूमने देख, अ, घूमने लगा। घूमने उसने घूमते घूमते उसने देखा कि पास ही में एक सब्जी की मंडी थी। उसने पास ही में देखा कि एक बहुत बड़ी सब्जी की मंडी थी। उस सब्जी की मंडी में जाकर वो घूमने लगा। कभी इस गली, कभी इस गली जाता, कभी इस गली जाता, इस तरह से वो चारों पांच गली घूमने लगा और देखने लगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। तो देखते देखते वो पूछा कि ये अब वो सब्जी का भाव पूछने लगा। उसने पूछा कि टमाटर कैसे दिए आपने? तो सब्जी का जो भाव था वो बीस रुपए किलो, टमाटर का भाव था बीस रुपए किलो। अब उसने सोचा कि मुझे एक काम सोचा कि उसने क्या काम किया कि उसने दो किलो टमाटर ले लिए और चार, चार पॉलीथन ले ली। दो किलो टमाटर और चार पॉलीथन, आधा आधा किलो टमाटर, अ, उसने पॉलीथन में रख लिए। रखने के बाद वो जो गली नहीं होती है, गली सड़कें होती हैं, गली होती हैं, कॉलोनी होती हैं, उन कॉलोनियों में वो निकल गया चार पन्नी लेकर। सुबह सुबह निकला और सुबह सुबह में उसने गेट खटखटाए, कले बढ़िया टमाटर लेकर आए हैं, ताजे टमाटर लेकर आए हैं, आप ये टमाटर ले लो। तो वहां जब उसने कहा कि टमाटर का भाव दे रहे हो, उसने कहा कि आपको पंद्रह रुपए के आधा किलो और तीस रुपए के एक किलो दे रहे हैं। तो जब उसने कहा कि यार जब बीस रुपए केजी हमें मार्केट में या मंडी में मिल रहे हैं तो हम आपसे तीस रुपए किलो क्यों लूं? लेकिन कई व्यक्तियों ने भगा दिया। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सोचते हैं कि मेरा टाइम बच रहा है, क्योंकि मुझे मार्केट ना जाना पड़ रहा है भीड़ भड़क्का, और हमारे घर पर ही सामान आ रहा है। तो उसने कहा कि देखो ऐसी है कि मैं कुछ पैसे कमाना चाहता हूँ, आपके घर तक आ, खरीद कर लाता हूँ, इसलिए मुझे पाँच रुपये तो एक्स्ट्रा में बनता है। तो कई लोग बोले ठीक है। तो उसने चार जो पन्नी थी वो एक घंटे के अंदर अंदर बेच ली थी, एक घंटे के अंदर बेच दी थी और उसके पास पैसा हो गया था साठ रुपये। तो दोस्तों चालीस के साठ रुपए हो गए थे। साठ रुपए को उसने फिर तीन किलो टमाटर लिए। तीन किलो टमाटर लेने के बाद इस तरह इसी तरह से फिर वो गलियों में निकल गया। धीरे धीरे उसके पास सौ रुपये हुए, धीरे धीरे उसके पास दो सौ रुपये हुए। दो सौ रुपये के बाद एक कटोरी टोकरी में टमाटर लेकर बेचने लगा। फिर धीरे धीरे उसके पास पाँच सौ रुपये हुए तो पाँच सौ रुपये में एक उसने कांटा खरीदा और एक टोकरी खरीदी और पॉलीथन और मार्केट जो मंडी से सब्जी उठाई टमाटर और फिर भी बेचने निकल गया। धीरे धीरे उसके पास और भी अच्छे पैसे आने लगे, उसकी और अच्छी इनकम होने लगी और भी उससे लोग जानने पहचानने लगे और बढ़िया व्यक्ति था शांत स्वभाव का, इसलिए और भी लोग उससे पहचानने लगे और जानने लगे। तो धीरे धीरे उसके पास हजार दो हजार रुपये हो जाते हैं। तो उसने एक रेड़ी खरीदी और रेड़ी खरीदने के बाद उसने रेड़ी पे करीब चार से पांच प्रकार की सब्जी रखी, हरी हरी सब्जी रखी, जैसे पाँच किलो आलू, पाँच किलो बैगन, पाँच किलो हरी मटर, पाँच किलो टमाटर, इस तरह से उसने चार से पांच प्रकार की सब्जी रखी और गली में निकल गया। धीरे धीरे और भी अच्छी उसकी इनकम आने लगी और भी अच्छा रिस्पांस मिलने लगा। तो उसने उसके पास और सारे पैसे आने लगे। तो उसने एक मंडी में ही खुद की दुकान खोल ली। मंडी में ही उसने खुद की दुकान खोल ली और जा जा और भी उसके पास जितने भी ग्राहक आते थे वो उसी के पास आते थे, क्योंकि उसकी पहचान हो चुकी थी। तो अच्छी तरह से पैसा देता था। इसके बाद उसे लगा कि मुझे और कुछ करना चाहिए। उसके पास और अच्छे पैसे आने लगे तो उसने सीधे सीधे गाड़ी मतलब ट्रक, सब्जी के ट्रक ही उतारना स्टार्ट कर दिया और जितने भी छोटे छोटे दुकानदार हो उनको सब सब्जी का सप्लाई देने लगा। जितने भी छोटी छोटी मंडी के दुकानदार थे उनको सारे सारे व्यक्तियों को अपनी खुद की सब्जी ट्रक के ट्रक उतरवा के सप्लाई करने लगा। धीरे धीरे सप्लाई करते करते उसके बाद और और भी उसके पास पैसे आते गए। धीरे धीरे वो होलसेलर बन गया सब्जी का और आज के समय पे उसके पास सब कुछ है और आज डेली हर महीने की कमाई वो लाखों में करता है। दोस्तों बहुत ही गरीब व्यक्ति आज के दिन वो लाखों कमा रहा है सिर्फ सिर्फ उसकी छोटी सोच से।
उसने सोचा कि कोई भी व्यापार छोटा नहीं होता, व्यापार व्यापार होता है, लेकिन उसको सही तरीके से करना आना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से जब उसने सोचा तो आज के समय पे वो इतना अच्छा पैसा कमाता है और आज उसके पास सब कुछ है, घर भी है, गाड़ी भी है, बंगला भी है और अब सब परिवार शहर में रह रहे हैं। तो दोस्तों आज की इस स्टोरी में हम आप लोगों को यही सिखाने के लिए आए थे कि कोई बिजनेस छोटा बड़ा नहीं होता, बस उसको काम सही तरीके से करना आना चाहिए। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। नमस्कार, जय हिंद।